हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल पर दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्स्प्लेन करने वाली हूँ सीसी का चैप्टर नमबर फाई जिसका नाम है इखमनिकेशन तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखे ये चैप्टर बहुत ज़ादा इंपोर्टन्ट है बिकॉस इस चैप्टर से आपको इमेल तो आएगा ही आएगा साथ में आएगा आपको थियरी तो आप इस चैप्टर को ध्यान से समझे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से अब आपको ये बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि कम्मनिकेशन कितना ज़ादा ज़रूरी है यानि कि एक दूसरे से बातचित करना कितना ज़ादा ज़रूरी है पहले के टाइम में लोग ट्रेडिशनल कम्मनिकेशन करते थे यानि कि letter के through, इन सब के through एक दूसरे के साथ बातचित करते थे, अपने information exchange करते थे, अपने messages exchange करते थे And very important, जब यही information या message business के related है, यानि कि commerce के related है, तो हम उसको कह देते है commercial communication Communication, बहुत ज़ादे important है यह, जब हमारे information या messages business के related है, हम किसी से business के related बात कर रहे है, तो उस communication को हम कहेंगे commercial communication Communication, अब यह जो commercial communication है, या आप इसको correspondence भी कह सकते हो, क्यूंकि हम एक दूसरे से तो बातचिती कर रहे हैं, तो इसके जरीए आप असानी से अपना सामान बेच सकते हो, advertisement कर सकते हो, complaint कर सकते हो, collection का काम करवा सकते हो, किसी product की तारीफ कर सकते हो, जैसे जैसे business बदलता जा रहा है, customers की expectation भी बदलती जा रही है, आप आज के जमाने में देखि रहे हो, customers लोगों की कितनी need है, इसलिए आज के जमाने में बेचने का तरीका भी बदल गया है, खरीदने का तरीका भी बदल गया है, अगर हमें अपने business को इस competition में खड़ा जो modern technology है उसको accept करना पड़ेगा उसका इस्तमाल करना पड़ेगा उसको implement करना पड़ेगा अब देखिए यहाँ पर important चीज मैंने underline भी की है जब हम अपने information या message एक दूसरे तक पहुचाते हैं यानि की communication करते हैं लेकिन modern technology की help से तो हम उसको कहते हैं e-communication communication ही करते हैं हम लेकिन किसकी मदद से modern technology की मदद से तो उसको हम कहते हैं e-communication again important चीज और जब हम अपना business चलाते हैं modern technology की help से तो उसको हम कहते हैं e-commerce तो यहाँ पर आप e-communication समझ गया e-commerce समझ गया now the next topic is meaning of e-communication and its explanation e-communication को थोड़ा detail में यहाँ पर हम समझेंगे so communication carried out through the use of electronic media and devices is called e-communication जब हम किसी और से बात कर रहे हैं यानि कि जब हम किसी और के साथ communicate कर रहे हैं लेकिन electronic media और devices की help से तो हम उसको कहते हैं e-communication समझ लो मैं किसी के साथ बात कर रहे हूं लेकिन mobile phone की help से तो वो क्या है यह electronic media है यह device है तो मैं mobile phone से किससे बात कर रहे हूं तो मेरा जो communication है उसको मैं e-communication कहूंगी अब यहाँ पर जो letter e है ना इसका मतलब होता है electronics e-communication में क्या होता है हम हमारे information किसी दूसरे person को बताते हैं किस के जरिये email के जरिये video के जरिये teleconferencing मतलब की conference के जरिये या फिर television के तुरू या फिर अब तो बहुत सारे gadgets भी आ गए है जैसे की computer laptop, mobile phone and most important आपके computer, laptop या mobile phone में internet होना चाहिए तब ही आप e-communicate कर सकते हो e-communication का scope बहुत जादा बढ़ गया है आजकल अगर आप business run कर रहे हो और e-communication का help ले रहे हो ना तो आपका business बहुत अच्छे से grow होगा e-communication बहुत सारे जगा इस्तमाल होता है जैसे की government offices, corporation, financial education and voluntary institutions इन सब जगहों ने भी e-communication को adopt कर लिया है ये सब भी e-communication इस्तमाल करते हैं e-communication की वज़ा से ये जो communication है ये बहुत तेज हो गया है हम बहुत जल्दी एक दुसरे तक अपनी बात पहुचा पाते हैं और खर्चा भी बहुत कम लगता है now the next topic is forms of e-communication form मतलब आप कह सकते हो e-communication का ज़रिया तो देखे e-communication के बहुत सारे जरिये हैं यानि की बहुत सारे form है आप mobile phone के तुरू करो या mobile phone में भी applications आते हैं email के तुरू करो, video के तुरू करो तो e-communication करने के बहुत सारे तरीके हैं और हर तरीका का अपना रूल है, अपना रेगूलेशन है, उसका अलग खर्चा है, उसका अलग फाइदा है, अलग नुकसान है, तो जो भी इनसान e-communication कर रहा है न, उसको जरूर से इन जरीयों की help लेनी चाहिए e-communication करने के लिए, तब ही उसका business या service बहुत अच्छे से grow ह अब यह forms हम देख लेते हैं, कौन-कौन से होते हैं, तो यहाँ पर आप देखें, बहुत सारे form हैं, पहला है e-mail, दूसरा है instant messages, तीसरा है website, चौता है video, पाच्वा है audio, शिक्स है text messages, तो e-communication करने के इतने सारे तरीके हैं, इतने सारे जरीये हैं, इन में सबसे ज़्यादा important है e-mail, तो चलिए इसके बारे में detail में पढ़ते हैं, तो यह e-mail क्या है, e-mail e-communication का सबसे main जरीया है, अगर आप e-communication करते हो, तो e-mail तो आपको करना ही चाहिए, e-mail आजकल बहुत ज़्यादा important हो गया है, अगर आप किसी से लिख के बात करना चाहते हो, यानि कि return correspondence करना चाहते हो, अपने message, अपने information किसी और तक पहुचाना चाहते हो, तो आप e-mail का use कर सकते हो, बट यह e-mail होता क्या है, तो देखे, जब आप किसी से correspondence करते हो, यानि कि return में बात करते हो, electronic media की मदद से उसी को हम कहते है e-mail, electronic mail इसका full form होता है, आप याद रखे एक marks के लिए, आज के modern जमाने में इसका बहुत जादा इस्तमाल होता है, even अगर कोई social काम है, या फिर political काम है, कोई business का काम है, या personal काम है, तो भी लोग e-mail का इस्तमाल करते हैं, e-mail को बहुत अच्छे तरीके से लिखा जाता है, अगर हम letter से compare करे तो, अब हम देखते है form of e-mail, तो जब मैं किसी को e-mail भेज रहे हूं, तो सामने वाले के पास भी e-mail address होना चाहिए, और मेरे भी पास, अब आप e-mail address बनाओगे कैसे, बताने की तो जर्ट नहीं है, आपने क्या पता कितने बनाए होंगे, बट टेक्सबुक में है, तो सुन लीजे, आप yahoo और google पे जाके अपना e-mail account बना सकते हैं, देखे, जब आप e-mail account बनाते हैं, तो आपको password बनाना होता है, तो वो password आप ध्यान से बनाएं, और बाद में उसको याद भी रखे, भूल न जाएं, जब आप e-mail भेज रहे हों, तो एक बात confirm रखना कि आपके पास भी internet हो, और सामने वाले के पास भी internet हो, यह जो आप e-mail भेजते हो ना, इसमें सबसे ज़्यादा important है e-mail address, gadget important नहीं है कि आप कौन से gadget से भेज रहे हो, mobile से या computer से, आप एक phone से दूसरे phone में भी भेज सकते हो, आप एक computer से दूसरे computer में भी भेज सकते हो, computer से phone में भी भेज सकते हो, phone से computer में भी भेज सकते हो, अब आता है points to be considered while writing email आपको कौन सी बाते ध्यान में रखनी है जब आप email लिख रहे हो सबसे पहला आप जो email लिख रहे हो उसमें आपको सामने वाले का address नहीं लिखना है घर का address नहीं लिखना है आपको लिखना है उसका email address second में ये है कि समझ लो आप किसी को email लिख रहे हो और आपको उस email को 10 लोग या 20 लोग तक पहुचाना है तो आप क्या करोगे अगर आपने email यूज किया होगा तो आपको पता है योगा कि पहले आता है to उसके बाद आता है cc तो उस two में आप किसी एक जन का email address लिख दो और cc में आप उन बाकियों का email address लिख दो जिसको आपको भेजना है और फिर आपका email उन सब को चला जाएगा for example मैं teacher हूँ और मुझे 10 बच्चों को एक email भीजना है तो मैं क्या करूँगी तू में मैं एक बच्चे का email address डाल दूँगी और बाकी 9 का email address मैं cc में डाल दूँगी अब हम format देखेंगे तो आपको पता ही चल जाएगा third है अगर आप नहीं चाहते कि आपका email किसी और के पास जाए तो आप क्या कर सकते हो उस cc बाले area को blank रख सकते हो fourth आपको date या year mention करने की ज़रूरत नहीं है वो अपने आप हो जाता है fifth subject लिखना बहुत ज़ादा ज़रूरी है sixth salutation भी होना चाहिए मतलब की dear sir, madam, ma'am ये सब भी होना चाहिए seventh email में आप जो matter लिख रहो वो आपको बहुत अच्छी तरीके से लिखना है brief and clear eighth email खतम होने के बाद आपको अपना नाम और contact details भी लिखनी है ninth, देखे email में ऐसी setting होती है कि आप एक बार setting कर लो फिर हर email के last में खुद ही आपका सब contact details आ जाएगा तो ninth point में ये लोग यही बोल रहे है tenth, अगर आपको कोई photo या फिर आपको कोई video या फिर audio भेजना है email के साथ तो attachment का option आता है आप attach करके भेज सकते हो 11th में भी यही बोला है कि email में आप आसानी से attachment को include कर सकते हो 12th email भेजने से पहले आपको एक बार उसे जरूर चेक कर लेना चाहिए अब देखे ये बहुत important है हम देखेंगे example of email email आपके exam में आता ही आता है तो आप इसे जरूर ध्यान से समझे पहला email देखे write an email on behalf of alpha cycle भरूच to healthy cycle manufacturing noida placing an order to purchase 300 cycles तो समझ लो आप alpha cycle वाले हो आप business हो आपका नाम है alpha cycle आप cycle का business करते हो तो आपको healthy cycle manufacturing को एक email लिखना है क्यूंकि आपको 300 cycle उनसे खरीदनी है चलिए देखते हैं इसको two में आगया healthy cycle at the rate gmail.com क्यूंकि हमें healthy cycle को भेजना है from में हम आगये यानि कि alpha cycle at the rate yahoo.com ये email address है subject में हमने लिख दिया order to purchase cycles फिर हमने salutation मैंने आपको बताया था sir, madam तो हमने sir लिख दिया तो इस email में लिखा क्या है इन लोगोंने तो ये लिख रहे हैं कि हमारे customers बहुत ज़्यादा खुश है आपके cycle के modern design से और आपके cycle की quality से और आपकी ये जो cycle है healthy cycle मतलब cycle healthy नहीं है cycle का नाम है healthy तो ये जो cycle है healthy cycle ये हमारी area में बहुत ज़्यादा बिक रहा है और जैसा कि आपको पता है कि जून से नया academic year शुरू होता है यानि कि बच्चों का school खुलता है जून से तो बच्चे घर पे रोते हैं कि भाई मुझे को cycle दिलाओ cycle दिलाओ तो cycle की demand तब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप हमको 100 smart boy cycle भेजिए जो एक 2600 का पढ़ता है और आप हमको 75 smart girl cycle भी भेजिए जो 2800 का पढ़ता है मतलब कि एक 2800 का पढ़ता है और फिर ये लोग कह रहें कि ये सारे cycle आप हमारे शोरूम तक पहुचा दिजे payment हम लोग online कर देंगे एक बार हमको ये मिल गया product तो साथ दिन बाद हम payment भी कर देंगे फिर ये लोग लिखते हैं कि हम चाहते हैं कि आप जल्दी से delivery कर दे रोमिल सोनी ओनर और फिर इनका contact detail लिखा हुआ है तो आप समझ के होंगे इसका format to from subject sir और फिर content और नीचे आपके contact details second email देखिए write an email on behalf of गुजरात state board of school textbook गांधी नगर informing the author of concerned subject regarding the meeting to prepare new text books इसका मतलब ये है कि आप समझ लो कि आप हो गुजरात state board of school textbook आप लोग गुजरात बोट के textbook बनाते हो और अभी आपको क्या करना है सभी authors को email करना है कि एक meeting रखी है आप सब आ जाईए क्योंकि हम लोग नया textbook बनाने का सोच रहे हैं तो कैसे लिखा है ये email सबसे पहले तू में हमने लिख दिया प्रोफेसर हेतन मेवाडाइडिरेजीमेल.com अब देखे यहां पर सीसी आ गया हमें बहुत सारे प्रोफेसर को email करना है तो एक प्रोफेसर का नाम मैंने तू में लिख दिया बाकी सब का मैंने सीसी में लिख दिया फ्रोम में हमें अपना email address लिख दिया है तो इसमें भी यही किया है and subject for the meeting of the subject of commercial communication. Commercial communication की new textbook prepare करनी है इसे लिए इन लोगों ने meeting बुलाया है तो सबसे पहले इस email में सबको thank you बोला जा रहा है कि हम आपको thank you बोलते हैं कि आपने इतने सालों तक service दिया यानि कि textbook बनाए वो लोग author है तो वो लोग तो इसी तरह से service दे सकते हैं तो गुजरात state वाले thank you बोल रहे हैं उन सबी authors को फिर कहते हैं कि आप सबको तो पता ही होगा कि जुन 2017 से हम standard 12 के लिए नया syllabus बना रहे हैं तो इसी लिए हमें author select करना है ताकि हम नया वाला textbook बना सके तो उसी के लिए meeting रखी है 22 मार्च 2016 को एक बजे assembly hall में और वहाँ पर आपको आना है और हम blueprint बनाएंगे और नया textbook के related सबकुछ discussion भी करेंगे फिर कहते हैं कि हम आपको request करते हैं कि please आप इस meeting में आए TA और DA सब आपको पे करा जाएगा यह TA और DA मतलब उनके आने का खर्चा उनके वहाँ पर रहने का खर्चा खाने पिने का खर्चा सबकुछ यह लोग देने के लिए तयार हैं यह भी बहुत जादा important है exam के लिए because theory इसी में से आता है तो e-communication के बहुत सारे types कौन-कौन से हैं पहला है e-commerce, दूसरा है e-banking, तीसरा है e-learning and video conferencing चौता है e-tendering, पाच्वा है e-auction, छठा है e-filling, सात्वा है e-booking आत्वा है e-stamping और नौवा है e-governance इन सभी को चलिए देख लेते हैं, तो सबसे पहला है e-commerce देखे, जब हम एक product बेचते हैं या फिर खरीदते हैं कहीं भी और कभी भी electronic media की मदद से और उस media में internet भी है, तो उसको हम कहते हैं e-commerce एकदम simple बात बोलू, तो जब हम online अपने सामान को बेचते हैं या फिर online हम सामान खरीदते हैं, तो उसको हम कहते है e-commerce इसको online shopping भी कहा जाता है जिस भी business को अपना सामान बेचना है, वो लोग क्या करेंगे एक website पे अपने सभी सामानों को दिखाएंगे और जो भी लोग वो सामान खरीदना चाहेंगे, वो लोग उनसे contact करेंगे अब ये लोग करते क्या है, जो business करते हैं, वो लोग करते क्या हैं कि सामान का advertisement करवाते हैं, टीवी पे, निउस पेपर में बहुत सारी जगा ताकि लोगों को पता चले, और फिर लोग क्या करते हैं, order place करते हैं order place कैसे होता है, वो लोग उस website पे जाके भी order कर सकते हैं या फिर mobile app के जरीए order कर सकते हैं, टेली फोन से भी order कर सकते हैं या फिर SMS के help से भी order कर सकते हैं, order तो कर दिया लेकिन payment कैसे करेंगे पेमेंट करेंगे debit card की मदद से, credit card की मदद से, online banking की मदद से या फिर simply cash on delivery अब ये जो e-commerce है ना इसका scope बहुत बड़ा है अगर आप business करते हो और आप e-commerce की मदद लेते हो तो आपका business जरूर grow होगा मतलब होगा अब ये जो e-commerce है यानि कि अगर आप online अपना सामान बेचते हो तो किस किस को बेच सकते हो अगर आप एक business हो तो किसी दूसरे business को भी आप सामान बेच सकते हो अगर आप business हो तो दूसरे customers को भी सामान बेच सकते हो या फिर आप कोई customer ही हो और दूसरे customer को सामान बेचना चाहते हो तो भी बेच सकते हो इसका example अगर मैं आपको दू तो OLX हम भी तो customer ही हैं लेकिन कोई एकाद सामान OLX पे बेच देते हैं दूसरे customer को तो ये था e-commerce, second है e-banking तो e-banking क्या होता है देखे जब कोई customer अपने पैसे किसी और को भेज पाता है लेकिन electronic devices की मदद से तो उसको कहा जाता है e-banking e-banking core banking के अंदर आता है e-banking को हम internet banking भी कहते हैं e-banking होता क्या है देखे अगर आपको e-banking करना है तो आप क्या किजिए अपने bank के website पे जाईए वहाँ पर आपको अपना registration करवाना पड़ेगा वो लोग आपके details देखेंगे फिर आपको pin देंगे और उसी pin की मदद से आप किसी को भी पैसे भेज पाओगे बैंक में जाए बगेर आप अपने घर पे बैठके ही computer या mobile phone की मदद से अपने पैसे भेज पाओगे तो यही होता है e-banking और जब आप ये सारा काम mobile से कर रहे हो तो उसको हम कहते है mobile banking अब थरड आता है ECS Electronic Clearing Service तो इसमें क्या होता है जब हम एक bank से दूसरे bank को पैसे भेजते हैं या फिर किसी दूसरे institution को पैसे भेजते हैं Electronic System की मदद से तो उसको कहा जाता है ECS ये ECS के जरिये भी हम पैसे ही भेजते हैं अब ये जो facility है ये सभी account holders को दी जाती है यानि कि जिसके पास account है हमारे पास भी account है तो हमें भी ये service मिलती है ECS की मदद से हम आसानी से किसी को भी पैसे पे कर पाते हैं पैसे भर पाते हैं अब जो बड़े बड़े institutions हैं वही जातातर इसका इस्तमाल करती है salary देने के लिए, pension देने के लिए, interest देने के लिए या fit dividend देने के लिए और हमारे जैसे लोग इसका इस्तमाल कहां पर करते हैं हम इसका इस्तमाल करते हैं बिल भरने के लिए, insurance premium बरने के लिए light बिल भरने के लिए, television बिल भरने के लिए या फिर installment भरने के लिए थर्ड आता है RTGS Real Time Gross Settlement तो देखे अगर आपको किसी को instantly पैसे भेजने है बहुत short time में आपको किसी को urgently पैसे भेजने है तो आप पैसे भेज सकते हो online उसी को कहा जाता है RTGS यानि की Real Time Gross Settlement अगर आपको RTGS की सुविधा लेनी है तो आपको अपने mobile number को register करवाना पड़ता है ताकि बाद में उसी पर SMS आए जब आप पैसे भेज दो तो उसी पर SMS आए अब देखे जब आप RTGS करते हो तो आपको एक form भरना पड़ता है उस form में आपको क्या-क्या लिखना पड़ता है सबसे पहला आप कितना amount भेजना चाहते हो वो लिखना होता है second आपको उस bank का नाम लिखना होता है जहां पर आप पैसे भेज रहे हो third आपको account number भी लिखना होता है जिसे आप पैसे भेज रहे हो and fourth आपको IFSE code भी लिखना होता है next आता है e-learning and video conferencing तो जब हम education classroom के बाहर से ले रहे हैं electronic media की मदद से और time और place का कोई लोचा ही नहीं है तो उसको हम कहते हैं e-learning अभी आप मेरा ये video देख रहे हो I'm sure आप कहीं पर भी हो लेकिन classroom के अंदर तो नहीं ही होगे और आप ये जो मेरा video है या फिर mobile से देख रहे होगे या फिर computer से देख रहे होगे तो आप क्या कर रहे हो आप classroom के बाहर हो आप online इस lecture को देख रहे हो तो इसे भी हम क्या कहेंगे इसे भी हम कहेंगे e-learning इसे हम online learning भी कहते हैं, electronic learning भी कहते हैं या फिर internet learning भी कहते हैं e-learning में क्या होता है कि internet की मदद से सारे lecture, सारे video, सब कुछ website पर upload कर दिये जाते हैं as per syllabus और mobile phone की मदद से या फिर computer की मदद से हम वो सब कुछ देख पाते हैं हम क्या कर सकते हैं, exam भी online ले सकते हैं और result भी online दे सकते हैं आजकल तो television पे भी बहुत सारे educational program आते हैं, यानि कि television की मदद से भी अभी पढ़ाया जाता है ये तो था e-learning लेकिन video conferencing क्या होता है video conferencing का मतलब होता है जब बहुत सारे लोग computer या mobile phone के जरिये बात चीत करते हैं और जाहिर सी बात है जब वो बात करेंगे तो internet तो होना ही चाहिए उसी को तो हम कहते है video conferencing जब आप video call किसी को करते हो तो आप क्या कर रहे हो video conferencing कर रहे हो इसे हम two way communication कहते हैं क्यों क्यूंकि video conferencing में क्या होता है आपका आवाज भी जाता है और आप भी दिखते हो तो ये two way communication होता है next आता है e-tendering simply मैं आपको tender का मतलब बता देती हूं पहले टेंडर मतलब क्या होता है समद लोग किसी को कोई बहुत बड़ा काम करवाना है तो वो लोग क्या करते हैं टेंडर पास करते हैं जैसे कि गवर्मेंट को अगर रोड बनवाना है तो वो टेंडर पास करवाते हैं अब बहुत सारी company आपलाई करती है quotation भेशती है government को जिस company को देना होता है वो tender वो लोग दे देते है फिर वो company ही रोड बनाती है उनको पैसे मिलते है ठीक है इसको तो tender बोलते है बट यह tender क्या होता है देखे जब online advertisement दिया जाता है किसी भी institution के द्वारा मतलब कोई institution है जो बहुत बड़ा कोई काम करवाने वाली है तो वो लोग क्या करते है ओनलाइन ही advertisement दे देते है फॉर एक्जामपल अगर किसी institution को कुछ construction करवाना है या फिर कुछ बहुत बड़ा बेचना है तो वो लोग पहले online advertisement दे देंगे अब जिनको भी interest होगा वो लोग अपना quotation बेजेंगे terms and condition बेजेंगे फिर वो institution को जो भी अच्छा लगेगा जिसका quotation, terms and condition अच्छा लगेगा उन्हें ये लोग काम दे देंगे तो ये सारा काम online हो रहा है इसलिए हम इसको कहते हैं e-tandering next आता है e-auction, auction मतलब होता है निलामी और यही निलामी जब online होता है तो इसको हम कहते हैं e-auction देखे, e-auction मतलब वही अगर हम निलामी करते हैं but electronic media और internet की मदद से हम करते हैं तो इसको हम e-auction कहते हैं इसमें क्या होता है कि जो seller है उसे अपना सामान बेचना है तो वो online ही अपने website पर अपना वो सामान या अपनी वो चीज डाल देता है और उसी के नीचे बहुत सारे buyers अपना अपना comment डालते हैं कि मैं इतने में लूँगा दूसरा लिखेगा मैं इतने में लूँगा तीसरा लिखेगा मैं इतने में लूँगा तो वो जो seller है उसको जो भी अच्छा लगा price जिसकी high आएगी वो उसको वो सामान दे देगा अब यह e-auction कर कौन-कौन सकता है तो अगर आप कोई business हो तो आ कोई सामान बेचना हो तो आप एक्षण कर सकते हो और अगर आप ऐग्योओ और दूसरे के स सामान बेचना है तो आप ए-auction कर सकते हो next आता है ए-filling अब यह e-filling क्या है तो देखें बहुत सारे organizations होते हैं जिनें बहुत सारी Мेशन चाहिए होती है तो वो लोग क्या करते हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट के साथ एक फॉर्म भी अपने वैबसाइट पर अपलोड कर देते हैं, और अगर आपको इंट्रेस्ट है तो आप उस फॉर्म को भर सकते हैं, फिलिंग मतलब क्या है, भरना, और जब आप उनलाइन भरते हो तो इसको इफिलिंग कहते हैं, सिंपल, ये जो इफिलिंग है, ये जो इफॉर्म है, इसे कम्प्यूटर की मदद से बनाया जाता है, अगर आपको इफिलिंग करना है, तो सबसे पहले आपको उस वेबसाइट पर जाके रेजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, एक बार आप रेजि बहुत सारे और्गिनाइजेशन, नेक्स्ट है, इबुकिंग, सिंपल है, जब आप एलेक्ट्रोनिक मीडिया की मदद से, यानि की इंटरनेट की मदद से, रेलवे टिकट, एयर टिकट, सिनेमा टिकट, या फिर किसी प्रोग्राम का टिकट बुक करते हो, उसको हम कहते हैं इबुकिंग, और जब आप इबुकिंग करते हो, तो टाइम और प्लेस का कोई लोचा नहीं होता है, आप कहीं भी कभी भी कर सकते हो, इसे ए रिजर्वेशन भी कहा जाता है, अब आप चाहो तो इसे अपने मुबाइल फोन में भी रख सकते हो, या फिर अगर आपको हाड कोपी चाहिए तो आप उसका प्रेंट भी करवा सकते हो इसका पेमेंट हम डेबिट कार्ड ग्रेडिट कार्ड ओनलाइन किसी भी तरह से कर सकते हैं स्टैंप डिटी मतलब क्या होता है जब कोई आप पेपर बनवाते हो आपने देखा होगा उस पर सिक्का लगा होता है तो उस सिक्के के लिए आपको कुछ पे तो करना पड़ता होगा उसी को हम कहते हैं स्टैंप डिटी तो जब हम गवर्मेंट को स्टैंप डिटी पे करते ह अब हम क्यों stamp duty pay करते होंगे, क्या पता हमने कोई घर लिया होगा, या फिर कोई rent agreement होगा, या फिर share debenture या bond की बात है, या फिर हमने कोई business का registration करवाया है, तो इन सभी जगा stamp की जरूरत पड़ती है, तो आप जब ये पैसे government को online pay करते हो, तो इसको हम कहते हैं e-stamping, और ये बहुत ज़्यादा safe है, आपको इसमें कोई attention नहीं लेना है, लास्ट है e-governance, government time to time बहुत सारी योजनाई निकालती रहती है, बहुत सारे ये लोग information लोगों को बताते रहते हैं, तो सहर वालों को तो ये बात पता चल जाते हैं, लेकिन जो लोग गाउं में रहते हैं, रि जाती है, तो इसे ही कहा जाता है e-governance, मतलब कि आप country के किसी भी area में हो, लेकिन आप government की services ले रहे हो, उनके information को जान रहे हो, लेकिन कैसे electronic media की मदद से, mobile phone, computer, TV की मदद से, तो उसको हम कहते हैं e-governance, तो ये chapter यही पर end होता है, पीछे एक tender का format है, और एक chief minister scholar scheme है, ये दोनों important नहीं है, exam में नहीं आते हैं, फिर भी अगर आपको देखना है, तो आप go through कर सकते हो, ये बिल्कुल important नहीं है, exam में आता ही नहीं है, इसलिए मैंने इसे cover नहीं किया है, Thank you so much for watching this video till end, if you have any doubt, let me know in the comment section, एक chapter बाकी है, उसे भी मैं बहुत जल्द कवर करने वाली हूँ, तब तक के लिए, बाई बाई, ताटाएंग, आउजू. कर दो